हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग इम्पॉसिबल के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही उम्दा होंगे, अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग 9 नवंबर 2021 के जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं उनको इस वीडियो में कवर करेंगे। और ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाली है आपकी आगामी परीक्षाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन मैंने लिए हैं करंट अफेयर के जो आपके आगामी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या इवन बैंक, यूपीएससी, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, करंट अफेयर से जो है 4 से 5 क्वेश्चन आपको एग्जाम में अपने देखने को मिलते हैं। तो इसे आप डेली बेसिस पे तैयार कर सकते हैं। और हम प्रयास करते हैं कि डेली बेसिस पे जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हो उनको मैं वीडियो के माध्यम से कराता भी हूँ। इसके साथ ही साथ Telegram group में इसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि किस संगठन ने जो है सस्टेनेबल अर्बन कूलिंग हैंडबुक शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है इन चारों में से। देखिए फ्रेंड्स, किसी भी क्वेश्चन का अगर आपको आंसर पता होगा तो आप उसका सही जवाब कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, अन्यथा मैं क्वेश्चन का राइट आंसर भी बताऊंगा और क्वेश्चन के जो डिटेल्स हो सकते हैं इंपॉर्टेंट उसको भी यहाँ पर बताने का प्रयास करूंगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, किस संगठन ने सस्टेनेबल अर्बन कूलिंग हैंडबुक शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है, तो यूएनईपी ने। अब यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम जो है इसका फुल फॉर्म होता है। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जिसको शॉर्ट में यूएनईपी और इसका फुल फॉर्म मैंने अभी आपको बताया था, यहाँ पर यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम इसका फुल फॉर्म है। तो यहाँ पर यूएनईपी ने जो है सस्टेनेबल अर्बन कूलिंग हैंडबुक शीर्षक से एक नई रिपोर्ट जारी की है और इसमें मैंने बताया कि इस रिपोर्ट के अनुसार शहर हॉट स्पॉट होंगे क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग अनियंत्रित रूप से जारी है, इसलिए जो शहर है, जो आपके सिटीज हैं वो क्या होंगे, हॉट स्पॉट। जैसे कि अभी कोविड काल में हम लोगों का जहां भी केस ज़्यादा थे कोरोना के, वो उस एरिए को हॉट स्पॉट घोषित किया गया। उसी प्रकार से जहां से इस प्रकार की गैसें ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तो वो जो है शहर हॉट स्पॉट होगा इस रिपोर्ट के अनुसार। देखिए अगले पॉइंट में मैंने बताया कि शहरी ताप द्वीप प्रभाव यानी कि अर्बन हीट आइसलैंड इफेक्ट के कारण शहरों को जलवायु परिवर्तन का सामना करना पड़ेगा। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ ही साथ मैंने बताया कि यह रिपोर्ट दुनिया के सोलह सौ बानवे सबसे बड़े शहरों के विश्लेषण पर आधारित है, यानी कि ऐसे ही इस रिपोर्ट को तैयार नहीं किया गया है। इसमें विश्व भर के सोलह सौ बानवे बड़े शहरों का विश्लेषण किया गया है, तब इसके बाद से इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। तो आशा करता हूं डिटेल क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पर अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि नवंबर 2021 तक कितने देश पावरिंग पास्ट कोल, यहाँ पर कोल है अलायंस, जिसको शॉर्ट में यहाँ पर पीपीसीए का हिस्सा होंगे बताया गया है। ठीक है, क्वेश्चन को एक बार अच्छे से क्लियर कर लीजिए। नवंबर 2021 तक कितने देश जो है पावरिंग पास्ट कोल अलायंस, जिसको शॉर्ट में यहाँ पर डबल पीसीए कहा गया है, का हिस्सा होंगे, कितने देश? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अड़तालीस देश जो है यहाँ पर पावरिंग पास्ट कोल अलायंस का जो है यहाँ पर हिस्सा होंगे, ये आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स हो सकते हैं उसको भी जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि पावरिंग पास्ट कोल अलायंस, जिसको शॉर्ट में डबल पी सी ए भी कहा जाता है, कोयले को चरणबद्ध तरीके से खत्म करने के लिए समर्पित एक अंतर्राष्ट्रीय गठबंधन है, तो इसे आपको याद रखना है। तो यहाँ पर पावरिंग पास्ट कोल अलायंस क्या है? तो कोयले को चरणबद्ध तरीके से खत्म करने के लिए एक समर्पित, एक डेडिकेटेड अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। आप सभी को पता है कि हमारे देश में ज़्यादातर बिजली किससे बनाई जाती है? कोयले से बनाई जाती है। कोयले को बर्न किया जाता है और उसके ऊपर एक बॉयलर होता है, पानी बॉयल होता है और स्टीम बनती है, स्टीम को पाइप से ले जाया जाता है, फिर टरबाइन चलाई जाती है, उसके बाद से बिजली बनती है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पर कोल से बिजली बनाई जाती है और हमारे देश में भी मैक्सिमम बिजली इसी से बनाई जाती है, और जिससे कि एनवायरमेंटल पोल्यूशन भी होता है और यूँ कह लीजिए ग्लोबल वार्मिंग जैसे भी यहाँ पर प्रभाव आपको देखने को मिलते हैं। इसीलिए इसका इस्तेमाल कम करने पे यहाँ पर जोर दिया जा रहा है और इसी के लिए जो है यहाँ पर ये गठबंधन बनाया गया है। कौन सा गठबंधन? पावरिंग पास्ट कोल अलायंस। अगले पॉइंट में देखिए मैंने बताया कि 28 देश हाल ही में सीओपी, देखिए सीओपी शिखर सम्मेलन में इस गठबंधन में शामिल हुए हैं और इसके साथ ही साथ इस गठबंधन में शामिल राष्ट्रीय सरकारों की संख्या कितनी हो गई है? 48 हो गई है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद से मैंने बताया कि डबल पीसीए के नए सदस्यों में यूक्रेन है, पोलैंड है, सिंगापुर शामिल है और इसके साथ ही साथ जो है चीन, भारत और अमेरिका जैसे कोयले के तीन सबसे बड़े उपभोक्ता इसमें शामिल नहीं हुए। यानी कि कोयले से जो बिजली बनाने वाले तीन सबसे बड़े यहाँ पर देश हैं, जैसे कि आपका चीन है, भारत है और अमेरिका, जो कि यहाँ पर अमेरिका सबसे ज़्यादा सी ओ टू प्रोड्यूस करता है। ये कोयले के द्वारा बहुत ज़्यादा बिजली बनाते हैं और कोयले का इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन इस गठबंधन में ये तीनों देश शामिल नहीं है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ डिटेल क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में खोजी गई एंटी टेनेजर, देखिए यहाँ पर है आपका हेलियोथराउ ऑन इली किसकी प्रजाति है इन चारों विकल्पों में से? अगर आंसर पता है तो आप बता सकते हैं। तो देखिए ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, पंछी की प्रजाति है। यहाँ पर हाल ही में खोजी गई एंटीटेनेजर हेलियोथेराउपिस ऑन इली किसकी प्रजाति है? तो पंछी की। अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि नई खोजी गई प्रजाति जिसका नाम एंटी टेनेजर टेंजर हेलियोथेराउपिस ऑन एली है और थ्रुपिड के बड़े परिवार से संबंधित है, जिसमें 370 से अधिक गीत पक्षी प्रजातियां शामिल होती हैं। तो नाम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन आप इसे याद रख सकते हैं। जो अभी नई यहाँ पर डिस्कवरी की गई है पंछियों की प्रजातियों में, इसका नाम क्या है? एंटी टेनेजर यानी कि हेलियोथेरोपिस और ऑन एली है, और ये जो है थ्रुपिड के बड़े परिवार से संबंधित है, जिसमें 370 से अधिक गीत पंछी प्रजातियां शामिल होती है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि यह पंछी लगभग पूरी तरह से अमेरिकी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र तक ही सीमित है, और यह विशेष पक्षी जो है बोलीविया और पेरू के युगंस बायोरीजन में रहते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि डिटेल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। तो ऐसी डिस्कवरी जो अभी हाल ही फिलहाल में हुई है तो उसके बारे में भी यहाँ पर मैंने करंट अफेयर जो बन सकते हैं उनको भी कराने का प्रयास किया है। तो आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि भारतीय वायुसेना I F के साथ किस संगठन ने एक स्मार्ट एंटी एयरफील्ड हथियार लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी डीआरडीओ। अब डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो इसका फुल फॉर्म होता है, इसे भी आपको याद रख लेना है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ, जिसका फुल फॉर्म मैंने अभी यहाँ पर बताया है, डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट इसका फुल फॉर्म था। और भारतीय वायुसेना ने संयुक्त रूप से स्वदेश में विकसित स्मार्ट एंटी एयरफील्ड हथियार के दो परीक्षण किए हैं। इसके साथ ही साथ रक्षा मंत्रालय के बयान के अनुसार राजस्थान जैसलमेर में चंदन पर्वतमाला से यहाँ पर भारतीय वायुसेना के एक विमान द्वारा हथियार को लॉन्च किया गया था और इसके साथ ही साथ इस प्रणाली को 100 किलोमीटर की अधिकतम सीमा के लिए डिजाइन भी किया गया, यानी 100 किलोमीटर दूर तक भी जो है यहाँ पर ये जो हथियार है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके साथ ही साथ इसमें बताया गया कि और दोनों परीक्षणों में लक्ष्य को उच्च सटीकता के साथ जो है नष्ट किया गया, यानी कि बहुत ही ये सटीक है वेपन आपका। इसका नाम क्या है? स्मार्ट एंटी एयरफील्ड हथियार, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि माता लाफी एक पारंपरिक पौधा जिसे आइब्रूप्रोफेन का प्रतिद्वंदी माना जा रहा है, किस देश में पाया जाता है ये? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ये जो है आपका सुमोआ में पाया जाता है। माता लाफी एक पारंपरिक पौधा है जिसे आइब्रूप्रोफेन का प्रतिद्वंदी भी माना जा रहा है। ये किस देश में पाया जाता है? तो ये सुमोआ में पाया जाता है। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जान लेते हैं। देखिए सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि एक नए रिसर्च या शोध के अनुसार सोमोआ यानी कि ओशिनिया में देश में जो है ओशिनिया जो देश है उसमें जो है एक पौधा जिसे जो है माता लाफी कहा जाता है वह आइब्रूप्रोफेन जितना शक्तिशाली होता है, इसे याद रखना है। अगले पॉइंट में मैंने बताया कि इस पौधे का उपयोग पारंपरिक रूप से बुखार, शरीर में दर्द और भूत की बीमारी के इलाज के लिए किया जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना दुर्लभ पौधा है। इसके साथ ही साथ अध्ययन के अनुसार यह अपने सूजन विरोधी गुण के लिए आइब्रूप्रोफेन को टक्कर दे सकता है। यानी कि माता लाफी लाल बेरी वाला एक छोटा पेड़ है जिसे साइकोट्रिया इंसुलरम भी कहा जाता है। इसके साथ ही साथ यह तटों के साथ और सोमोआ के जंगलों में उगता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पर एक कंट्री का नाम मैंने आपको बताया सोमोआ, तो ये एक देश है, ये भी आपको याद रखना है। बहुत लोगों ने इसका नाम सुना भी होगा, बहुत लोगों ने इसका नाम नहीं सुना। तो देखिए सोमोआ की जो कैपिटल है यहाँ पर एपिया है, इसे भी आपको याद रख लेना है। और इसके साथ ही साथ जो है यह दक्षिणी प्रशांत महासागर के समोआई द्वीप के पश्चिमी भाग में एक शासित देश है। और इसके साथ ही साथ जो है ये सब पहले जो है न्यूजीलैंड के साथ ही जो है ये जुड़ा हुआ था, लेकिन उन्नीस सौ बासठ में यह स्वतंत्र हो गया और एक देश के रूप में जो है ये जाना जाता है सुमोआ। इसे आपको याद रखना है। और इसकी राजधानी क्या है? एपिया। तो आशा करता हूँ डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि हाल ही में अंतरिक्ष में चलने वाली वांग यापिंग कौन सी चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री बन गई है? तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर ए, पहली। हाल ही में अंतरिक्ष में चलने वाली वांग यापिंग कौन सी चीनी महिला बनी है? तो पहली महिला ये बन चुकी हैं अंतरिक्ष में चलने वाली चीन के तरफ से, ये आपको याद रखना। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि अंतरिक्ष यात्री वांग यापिंग अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला बन चुकी हैं और इसके साथ ही साथ वह देश के अंतरिक्ष स्टेशन के छह महीने के मिशन का हिस्सा भी हैं। और मैंने यहाँ पर बताया कि वांग यापिंग अंतरिक्ष यात्री झाई झिगांग और ये गुआंग फू के साथ जो है चालक दल का हिस्सा भी हैं। और इसके साथ ही साथ तियांग गोंग, जिसका अर्थ होता है यहाँ पर स्वर्गीय महल, एक प्रमुख अंतरिक्ष शक्ति बनने के लिए चीन के सैन्य नेतृत्व वाले अभियान का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। यानी कि जिस मिशन पे यहाँ पर आपका वांग यापिंग गई हैं। ये आपका तियोंग मिशन है और इसका मतलब होता है स्वर्गीय महल। और यहाँ पर इसका अर्थ बताया गया कि एक प्रमुख अंतरिक्ष शक्ति बनने के लिए चीन के सैन्य नेतृत्व वाले अभियान का एक ये महत्वपूर्ण हिस्सा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन और इसका जो डिटेल्स मैंने बताया उसको भी आपको अच्छे से समझ लेना है। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में कितने लोगों को वर्ष 2020 के लिए पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा 141 लोगों को पद्मा यानी कि पद्म श्री, पद्म विभूषण, इस तरह के जो है सम्मान से यहाँ पर 131 लोगों को सम्मानित किया गया है 2020 में। आप बोलिएगा अगर आपको इसका वीडियो चाहिए, यानी 141 लोग वे कौन से हैं जिनको पद्मश्री या पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, उसके बारे में मैं एक वीडियो बना दूँगा और सारे लोगों का मैं आपको वहाँ पर वीडियो के माध्यम से कंप्लीट करा दूँगा। लेकिन कुछ जो प्रमुख हैं उनके बारे में मैं बता दूँगा, जैसे कि आपका कंगना रनौत है, उनको भी यहाँ पर पद्म विभूषण मिला है। इसके साथ ही साथ जो है आपका पीवी सिद्धू है, मैरी कॉम है, तो इस तरह की शख्सियतों को यहाँ पर जो है पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। आइए इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसको भी जानते हैं पहले। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि 141 लोग राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में राष्ट्रपति भवन में ऐतिहासिक दरबार में 141 लोगों को वर्ष 2020 के लिए पद्मा अवार्ड से सम्मानित किया। इसके साथ ही साथ इस वर्ष सात हस्तियों को पद्म विभूषण और 16 को पद्म भूषण तथा 118 को पद्म श्री पुरस्कार देने की घोषणा की गई थी। और इसके साथ ही साथ इसमें मैंने बताया कि इस वर्ष 33 महिलाओं को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पर तीन आपका सम्मान है, पद्म विभूषण और पद्म भूषण और यहाँ पर पद्मश्री, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मैंने ऊपर अभी बताया कि अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में आप लिखकर जरूर बताइएगा इस सम्मान से किन किन शख्सियत को सम्मानित किया गया है, उसके ऊपर पूरा डिटेल में मैं वीडियो बना दूंगा, तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ कि डिटेल आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि बारहवें द्विवार्षिक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के मुताबिक भारत कौन से स्थान पर है इन सभी विकल्पों में से। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, एक सौ अड़सठवें स्थान पे। बारहवें द्वि वार्षिक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के मुताबिक भारत का जो स्थान है वो एक सौ अड़सठवां है, इसे आपको याद रखना है। अब इस क्वेश्चन का जो डिटेल्स इंपॉर्टेंट है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि एक सौ अड़सठवें स्थान पर जो है यहाँ पर भारत का नंबर है बारहवें द्विवर्षीय पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के मुताबिक। देखिए भारत एक सौ अड़सठवें स्थान के साथ भारत अपने पड़ोसियों से भी यहाँ पर कह लीजिए कि बहुत पीछे है। मतलब पड़ोसी जो हमारे देश है, चाहे भूटान हो गया, नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया, ठीक है, इस प्रकार के जो भी देश हमारे पड़ोस में है उनसे भी खराब स्थिति हमारे देश की है। किस में? बारहवें द्विवार्षिक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के मुताबिक। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है आप सभी के आगामी परीक्षाओं के दृष्टि से, तो इस क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लीजिएगा और इसके डिटेल्स को भी अच्छे से समझ लीजिएगा। देखिए अगले पॉइंट में मैंने बताया कि विश्व स्वास्थ्य संगठन और यूनिसेफ के अनुसार किसी भी किस्म के प्रदूषक बच्चों पर सबसे अधिक हमला करते हैं क्योंकि उनके शरीर पूरी तरह से विकसित नहीं होते हैं। देखिए पर्यावरण प्रदूषण के संदर्भ में ये आपका सूचकांक जो है बताया गया, जिसमें भारत का स्थान कौन सा है, एक सौ अड़सठवां। तो ये काफ़ी पीछे है इस मामले में और इन चीज़ों को गंभीरता से हमारे देश में लेना चाहिए। पर्यावरण प्रदूषण से संबंधित अब बहुत सारे एक्शन लिए भी जा रहे हैं, लेकिन भूमि पर यानी कह लीजिए कि जो कह लीजिए धरातल पर दिखने भी चाहिए वो कार्य, ऐसा नहीं कि हवा में सारे काम खत्म हो जाने चाहिए, क्योंकि पर्यावरण से ही हम सब हैं। अगर पर्यावरण यहाँ पर किसी भी प्रकार से प्रभावित होती है हमारे किसी भी क्रियाकलाप से, चाहे हम इकोनॉमिकल एक्टिविटी किसी भी प्रकार की कर रहे हैं, तो उसका परोक्ष रूप से प्रभाव हमें अपने जीवन पर भी देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ कि क्वेश्चन का डिटेल आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा और कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि 9 नवंबर को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो 9 नवंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस मनाया जाता है, इसे आपको याद रख लेना है। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि 9 नवंबर को पूरे भारत में राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस के रूप में जो है मनाया जाता है और इसके साथ ही साथ इस दिवस को मनाने का उद्देश्य समाज के कमजोर वर्गों को मुफ्त और सक्षम विधिक सेवाएँ मुहैया कराना है तथा यह सुनिश्चित करना है कि कोई भी व्यक्ति आर्थिक कारणों से न्याय प्राप्त करने के अवसरों से वंचित नहीं रहना चाहिए। तो आई होप कि हम अपने देश में जानते हैं कि गरीब तबके के जो लोग होते हैं उनको बहुत ज़्यादा न्याय नहीं मिल पाता है क्योंकि वो आर्थिक रूप से सक्षम नहीं होते हैं, केस लड़ने में वो कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं काटना चाहते हैं, ठीक है, उसमें काफ़ी पैसे खर्च होते हैं। और जो बड़े लोगों के खिलाफ ऐसा एक्शन रहता है तो वैसे भी वो बड़े लोग जो है उनका मामला दबा देते हैं और डरा धमका के, तो वैसे भी कमज़ोर लोगों को न्याय यहाँ पर नहीं मिल पाता है, ठीक है। और जो लोग गुनहगार होते हैं, जो अपराधी भली से अपराध उनका साबित नहीं हो पाता तो बेल पे छुट्टी लेके भी आ जाते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ये आपका जो राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस मनाया जाता है, इसका उद्देश्य मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिया कि समाज के जो कमजोर वर्ग के लोग हैं उनको मुफ्त और सक्षम विधिक सेवाएँ मुहैया कराना है और यह भी सुनिश्चित करना है कि कोई भी व्यक्ति आर्थिक कारणों से न्याय प्राप्त करने के अवसरों से वंचित नहीं रह पाए। तो आशा करता हूं कि डिटेल क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि 9 नवंबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है। तो अभी हमने ऊपर 9 नवंबर को एक दिवस को अभी अच्छे से क्लियर करने का प्रयास किया। इसके साथ ही साथ 9 नवंबर को जो है यहाँ पर विश्व उर्दू दिवस भी मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। अब यहाँ पर देखिए विश्व हिंदी दिवस भी दिया गया, तो विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है?
10 जनवरी को मनाया जाता है। और इसके साथ ही साथ जो है यहाँ पर भारत में जो है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो ये जो है आपका 14 सितंबर को मनाया जाता है। तो विश्व हिंदी दिवस की बात हो तो 10 जनवरी याद रखना है और भारत में हिंदी दिवस की अगर बात हो तो आपको 14 सितंबर याद रख लेना है। तो आशा करता हूँ कि यहाँ पर क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। आइए अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि 9 नवंबर को विश्व भर में विश्व उर्दू दिवस मनाया जाता है और इसके साथ ही साथ इस दिवस पर दिल्ली में स्थित उर्दू डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन और देश के कुछ कल्याणकारी संगठन उस दिन उर्दू शायरों, लेखकों और शिक्षकों को पुरस्कार दिए जाते हैं, यानी उनको सम्मानित किया जाता है। तो आशा करता हूँ डिटेल क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, इसे भी देखते हैं। देखिए इसमें पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस राज्य सरकार ने प्राकृतिक संरक्षण मिशनों के प्रबंधन के लिए पहला विशेष प्रायोजन वाहन स्थापित किया है? इन चारों में से अगर राइट आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। देखिए इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, तमिलनाडु सरकार ने। अब इस क्वेश्चन के जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स है उसे भी जानते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले पॉइंट में मैंने बताया कि तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में प्राकृतिक संरक्षण मिशनों के प्रबंधन के लिए पहला विशेष प्रायोजन वाहन यानी कि तमिलनाडु ग्रीन क्लाइमेट कंपनी स्थापित किया है। इसके साथ ही साथ यह कंपनी तीन महत्वपूर्ण प्राकृतिक संरक्षण मिशनों तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन, तमिलनाडु आर्द्र भूमि मिशन और तमिलनाडु ग्रीन मूवमेंट मिशन का प्रबंधन करेगी। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन और इसके साथ ही साथ इस डिटेल्स को भी जो है अच्छे से आपको क्लियर कर लेना है। और किसी भी क्वेश्चन को लेकर अगर आपको डाउट होता है, समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। और किसी एग्जाम रिलेटेड भी अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है तो उसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसके बारे में भी मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा। तो आशा करता हूं कि जितने भी क्वेश्चन मैंने करंट अफेयर के तहत आपको 9 नवंबर के अंतर्गत मैंने कराए वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा जो आपकी आगामी परीक्षाएं हैं। इसके साथ ही साथ जो है आपको वीडियो कहीं से भी अच्छा लगता है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेशन और अप्रिसिएशन मिलता है। हमें लगता है कि हम जो एफर्ट कर रहे हैं वो आपके लिए रेलिवेंट है, महत्वपूर्ण है और काफ़ी हेल्पफुल है, इसीलिए आपने लाइक करके हमें अप्रिसिएट किया ताकि हम आगे ऐसे ही कार्य करते रहें। इसके साथ ही साथ वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं मैक्सिमम दोस्तों के साथ ताकि उनको भी हेल्प मिल सके, क्योंकि जो कुछ भी हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो अगर आपको लाभ मिल रहा है तो दूसरों को शेयर करें ताकि उनको भी लाभ मिल सके। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन है या घंटी है उसे क्या कर लीजिए, प्रेस कर लीजिए, दबा लीजिए, तभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाएगी, अन्यथा आपको वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगी। तो सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।